Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, Research in Physical Education यानी कि शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान से रिलेटेड क्वेश्चंस का यह चौथा पार्ट है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, डेली बेसिस में फ्री में आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। एंड चाहे आप किसी भी Physical Education competition exam का प्रिपरेशन कर रहे हो, UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC, tre4 and MP वर्ग 2 3 एंड अन्य किसी भी स्टेट का, तो दोस्तों डेली बेसिस से बने रहिए मेरे साथ। और ये जो है Research वाला जो क्वेश्चन है कठिन जरूर है, बट जो दोस्तों सफलता का दो मार्ग होते हैं, एक सरल मार्ग, एक कठिन मार्ग। कठिन मार्ग से ही आपको सफलता मिलेगी, उसमें कठिन समझना नहीं है, बस आपको रेगुलरली प्रैक्टिस करना है। कठिन क्वेश्चन देख करके आप आधा वीडियो एक दो क्वेश्चन देख करके भाग जाएंगे तो ऐसे में सफलता नहीं मिलती है। पूरा वीडियो शुरू से लास्ट तक देखने का अपना पेशेंस बनाए रखिए दोस्तों। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 है, अनुमान को यह भी कहते हैं। तो दोस्तों अनुमान को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे किसी वैज्ञानिक के अनुसार है, एडवर्ड्स के अनुसार, परिकल्पना या अनुमान दो या दो से अधिक चरों की संभाव्य एक संभावना के संबंध के विषय में कथन होता है। यह एक प्रश्न को ऐसा प्रयोग संबंधी उत्तर देता है जिससे चरों के संबंध का पता लगता है। अनुमान यानी हाइपोथेसिस को परिकल्पना, उपकल्पना, अनुमान को हम क्या क्या कह सकते हैं? परिकल्पना, उपकल्पना, अंतरिम निष्कर्ष, पंडित का अंदाजा आदि भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है हंच स्कॉलर, अंतरिम निष्कर्ष, पंडित का अंदाजा, ये सभी चीज़ें अनुमान को हम कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, यादृच्छिक नियंत्रित परीक्षण की एक अभिकल्पना यानी डिजाइन नहीं है, कौन नहीं है? Which is not a design randomized controlled trial, यादृच्छिक नियंत्रित परीक्षण, रैंडमाइज्ड कंट्रोलेड ट्रायल, इसमें कौन नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे है कौन, इसको आपको देखना है। तो यादृच्छिक नियंत्रित परीक्षण जो है क्रम गुणित अभिकल्पना है, समानांतर अभिकल्पना है, क्रॉस ओवर अभिकल्पना है, बट आपका स्तरीकृत अभिकल्पना नहीं है। एक शोध रणनीति का चयन एक अनुसंधान डिजाइन का मूल होता है। यह शायद अन्वेषक बनाने के लिए है। एक सबसे महत्वपूर्ण निर्णय है वह यह है कि एक वर्णनात्मक, एक विश्लेषणात्मक या प्रयोगात्मक अध्ययन करने के लिए है या नहीं है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है अभिकथन से स्टेटमेंट बेस पे है कि अभिकथन ये है कि कोई भी शोधार्थी यानी कि जो रिसर्चर होता है समस्या को परिभाषित करके उसके इर्द गिर्द घेरा डालता है ताकि उसकी आवश्यकता से संबंधित स्थितियों में पाए गए समान प्रश्नों को सावधानीपूर्वक गंतव्य से अलग किया जा सके। तो एकदम राइट है दोस्तों, सही बात कह रहा है। बी है शोध समस्या समाधान के लिए प्रस्तावित एक विशिष्ट प्रश्न होता है। तर्क जो है क्या कह रहा है कि शोध समस्या जो है, शोध रिसर्च यानी कि समस्या समाधान के लिए प्रस्तावित एक विशिष्ट प्रश्न होता है। तो ये भी सही है, बट इसको बताना चाहिए था कि किस प्रकार स्थितियों को जो क्वेश्चन आपका अभिकथन ए है उसकी समस्या के समाधान इसको करना चाहिए। बट ऑप्शन दोनों है, ए और आर दोनों सही है, बट आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर भी है आपका स्टेटमेंट्स बेस पे, आजकल इससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन अभिकथन ये है कि प्रकृतिवादी पर्यवेक्षक तकनीक यानी प्रकृतिवादी पर्यवेक्षक तकनीक मानव प्रकृति विज्ञान के शोध में एक अत्यंत लोकप्रिय शोध पद्धति है। तो ये बात सही है। एंड इसके तर्क में आर है कि प्रकृतिवादी पर्यवेक्षक, प्रकृतिवादी जो पर्यवेक्षण है पर्यवेक्षक के पक्षपात से मुक्त नहीं होता है। तो कोई भी चीज़ पर्यवेक्षक के पक्षपात से मुक्त नहीं होता है, बट ये बात सही है। तो इसको ये बताना चाहिए आर को इसके तर्क में कि मानव प्रकृति विज्ञान के शोध में एक अत्यंत लोकप्रिय शोध पद्धति कैसे है, बट ये दूसरा बता रहा है। तो बात दोनों सही है, बट आर जो है एक ही सही व्याख्या नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चार में आपका ऑप्शन नंबर बी ही राइट हो जाएगा कि ए और आर दोनों सही है, बट आर ए की सही व्याख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित कौन सी रणनीतियाँ समस्याओं का समाधान करने में सहायक होती हैं? Which are the following strategies is helpful in solving problems. तो कौन सी रणनीतियाँ हैं जो समस्याओं के समाधान में सहायक होती हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, यानी कि ए एल्गोरिदम एंड स्वतः शोध प्रणाली एंड सादृश्य एनालॉगी। ये रणनीतियाँ जो है समस्याओं के समाधान में क्या होती हैं, सहायक होती हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अनुसंधान के कदमों के सही क्रम का चयन कीजिए। Select the correct sequence of step in research. जो Research के कदम हैं, चरण हैं, सीक्वेंस स्टेप हैं, उसको आप क्रम में सीक्वेंस में लगाना है। तो दोस्तों किसी भी चीज़ के लिए आप Research कर रहे हैं तो उसके लिए आपके पास समस्या होना चाहिए, प्रश्न होना चाहिए। तो सबसे पहले तो डी हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दे रही हूँ आपकी सुविधा के लिए कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है आपका राइट होगा। तो क्या होगा कि सबसे पहले हम समस्या का चयन करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम समस्या का चयन करने के बाद परिकल्पना को तैयार करेंगे। परिकल्पना को तैयार कर लिए, अब क्या करेंगे, उसका डिजाइन करेंगे। अनुसंधान की क्या करेंगे, डिजाइन करेंगे। अब डिजाइन भी कर लिए तो अब क्या करेंगे, जो आंकड़े हैं उन सबको एकत्रित करेंगे, संकलन करेंगे, ठीक है। अब संकलन भी कर लिए तो उन आंकड़ों का विश्लेषण करेंगे, विश्लेषण यानी एनालाइजिंग करेंगे, ठीक है। फिर एनालाइज भी कर लिए, अब क्या करेंगे, अब हम करेंगे परिकल्पना के संदर्भ में चर्चा करेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, लास्ट में निष्कर्ष होता है आपका, तो ऑप्शन नंबर सी सामान्यीकरण और निष्कर्ष तैयार करना, ठीक है। जी के बाद आपका सी आता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन छांटने के लिए आपको तो सबसे पहले समस्या का चयन करेंगे, पहले शुरुआत में डी आ रहा है, उसके बाद लास्ट में सी आ रहा है, तो ए और बी ऑप्शन तो ऐसे ही कट जाते हैं और सी डी में आपको छांटना होता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर सात है, मिलान आपको करना है। यहाँ पे है आपका ऐतिहासिक अनुसंधान, ठीक है, ऐतिहासिक अनुसंधान। यहाँ पे देखते हैं ए बी सी डी, तो ऐतिहासिक अनुसंधान क्या हो जाएगा आपका, अतीत की ओर उन्मुख। यहाँ पे अतीत की ओर उन्मुख हो जाएगा, ए का फाइव हो जाएगा, ए का फाइव। फिर बी है आपका अनु कार्रवाई अनुसंधान, बी है आपका कार्रवाई अनुसंधान। कार्रवाई अनुसंधान आपका हो जाएगा स्थानीय समस्या, यानी कि बी का फोर। उसके बाद है सर्वेक्षण अनुसंधान, सी है सर्वेक्षण अनुसंधान, ये आपका वर्तमान स्थिति होता है जिसका हम सर्वेक्षण करते हैं, तो सी का वन हो जाएगा। फिर डी है प्रयोग अनुसंधान, तो प्रयोग अनुसंधान का आपका हो जाएगा भिन्नता नियंत्रण, डी का टू हो जाएगा। इस प्रकार five four one two, five four one two किसमें दिया है दोस्तों? ये आपका थोड़ा क्वेश्चन का कोड गलत बन गया है, तो यहाँ पे फाइव फोर, यहाँ पे फाइव होगा, ठीक है, option number B five four one two, ठीक है, फाइव फोर वन टू आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है, अभिकथन से रिलेटेड है। अभिकथन ए है कि अनुप्रयुक्त अनुसंधान तात्कालिक समस्याओं का समाधान करना चाहता है। इसके तर्क में आर है कि प्रयोग की स्थितियों पर समिति नियंत्रण रखता है। तो यहाँ पे तो दोनों चीज़ें सही हैं, बस कोई स्पष्टीकरण सही से नहीं कर पा रहा है आर जो है ए का। तो यहाँ पे भी आपका राइट आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है, पर आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि प्रोफेसर फिशर के द्वारा बताए गए प्रयोगात्मक डिजाइन के तीन सिद्धांत कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। इन्होंने तीन सिद्धांत बताए हैं, बी, सी और डी, यानी कि यादृच्छिकरण का सिद्धांत, यानी कि principle of randomisation, and C है आपका स्थानीय नियंत्रण का सिद्धांत, यानी कि principle of local control, and D है आपका प्रतिकृति का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ रिपब्लिकेशन। इन्होंने तीन सिद्धांत दिए हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, स्टेटमेंट्स बेस पे है। अभिकथन ये है कि जब जनसंख्या सम्मिश्रित, सॉरी दोस्तों, जब जनसंख्या सम्मिश्रित होती है तो स्तरीकृत प्रतिचयन प्राप्त किया जाता है। तो मिश्रित होती है तो उसमें एक एक स्तर के बालक की बालकों को अलग, बालिकाओं की अलग, ऐसे करके निकाला जाता है। उसके तर्क में आर है क्योंकि प्रत्येक अवयव का आकलन कर हम संपूर्ण जनसंख्या का मापन जान सकते हैं। वेरी गुड क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे ए आर दोनों सही भी हैं और ए का जो आर है, आर जो है ए का सही तर्क भी दे रहा है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका कि ए आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि आपका ये भी स्टेटमेंट बेस पे है कि शोधकर्ता के द्वारा स्वतंत्र चर में फेरबदल परतंत्र चर पर उनके प्रभाव को देखने के लिए किया जाता है। बात सही है, शोधकर्ता जो है, रिसर्चर जो है, स्वतंत्र चर में फेरबदल जो है परतंत्र चर में उनके प्रभाव को देखने के लिए किया जाता है। इसके तर्क में आर है कि क्योंकि इससे परिकल्पित बाह्य चरों का पूर्वाभास होता है। नहीं दोस्तों, ये गलत है। तो यहाँ पे ए सही है और तर्क आर जो है गलत है। ए सही है किंतु आर गलत है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है कि शोध में त्रिभुजन में शामिल होता है। ट्रायंगुलेशन इन Research इन्वॉल्व, शोध के त्रिभुजन में क्या शामिल होता है? इसमें बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें अनेकानेक स्रोतों से आंकड़े एकत्रित करना शामिल होता है। ट्रायंगुलेशन यानी त्रिभुजन एक शक्तिशाली तकनीक है जो दो या अधिक स्रोतों से क्रॉस सत्यापन के माध्यम से डेटा की मान्यता प्रदान करता है। विशेष रूप से यह एक ही घटना के अध्ययन में आवेदन और कई शोध विधियों के संयोजन को संदर्भित करता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, स्टेटमेंट बेस पे ही है कि अभिकथन ये है कि शक्ति शून्य प्राकल्पना को अस्वीकृत करने की प्रसंभाव्यता है जब यह गलत हो। तो बात सही है, जो शक्ति शून्य प्राकल्पना होती है अस्वीकृत करने की संप्रभाव्यता होती है जब वह गलत हो। तर्क आर है कि जितनी अधिक शक्ति होगी अधिक अंतर की संभावना उतनी ही कम होगी। तो ऐसा नहीं कहा जा सकता दोस्तों कि जितना ज़्यादा शक्ति होगा अधिक अंतर उतना ही कम होगा। तो ये आपका गलत है। तो ए यहाँ पे सही है, आर गलत है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ए सही है किंतु आर गलत है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि शोध पिरामिड का ऊपर से नीचे की ओर सही क्रम चुनिए। Choose the correct order of research pyramid from top to bottom. तो यहाँ पे आपको टॉप टू बॉटम पिरामिड के चुनना है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी आपका, यानी कि सबसे पहले होगा आपका सी, यानी कि शोध प्रतिमान को हम देखेंगे, यानी कि Research मेथोलॉजी। उसके बाद हम शोध प्रणाली विज्ञान को रखेंगे क्रम में, सबसे ऊपर शोध प्रतिमान, फिर दूसरे स्थान पर, यानी कि सबसे ऊपर क्या होगा आपका सी होगा शोध प्रतिमान, उसके नीचे आपका होगा शोध प्रणाली विज्ञान, यानी कि सॉरी दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा मैंने मिस्टेक किया है। सबसे पहले क्या होगा आपका सी, यानी कि शोध प्रतिमान, सबसे पहले सी होगा शोध प्रतिमान यानी कि Research पैराडिग्म। उसके बाद आपका होगा उसके नीचे ए यानी शोध प्रणाली विज्ञान, Research मेथोलॉजी, Research मेथोलॉजी। उसके नीचे फिर होगा आपका डी शोध प्रणाली यानी Research मेथड। उसके बाद आपका होगा बी शोध तकनीक, Research टेक्नोलॉजी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि उस प्रेक्षण जिसमें सहभागी इस बात से अनभिज्ञ होते हैं कि शोधकर्ता यानी रिसर्चर उनके व्यवहार का प्रेक्षण कर रहा है, उसको क्या कहते हैं? दोस्तों सहभागी इस चीज़ के अनभिज्ञ होते हैं कि शोधकर्ता कोई उसका प्रेक्षण यानी कि ऑब्जर्वेशन भी कर रहा है, तो इसको हम क्या कहेंगे? मिसगाइड कहेंगे या मिसबिहेव कहेंगे। तो यहाँ पे अप्रच्छन्न प्रेक्षण यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे सी नहीं होगा, प्रच्छन्न प्रेक्षण, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो गया, प्रच्छन्न प्रेक्षण यानी कि disguised observation, option number D disguised observation. Disguised observation यानी प्रच्छन्न प्रेक्षण वह होता है जिसमें सहभागी इस बात से अनजान रहता है कि कोई रिसर्चर या शोधकर्ता उसके व्यवहार को ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्व भी कर रहा है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का कि प्रतिद्वंदी कारक जो शोध समस्या की आंतरिक वैधता के लिए खतरा है उसे हम क्या कहते हैं? Competing factor which is hurt to the internal validity of the research problem. तो इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? इसे हम एक प्रकार का भौचक कहते हैं, भौचक, कन्फाउंडिंग फैक्टर। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में सोलह MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक पहुंच सके। तो इस तरह डेली बेसिस पे आप वॉच करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।